प्लीज सब्सक्राइब और नोटिफाइड वेनेवर वीडियो नमस्कार मैं हूँ फराखान जेल में बलातकारी बाबा राम रहीम बेचैन है जेल में बाबा का दिन तो कर जाता है लेकिन रात मुश्किल से गुजर रही है डॉक्टर ने बाबा की जाच की जिसका संसनी खेज नतीजा सामने आया खबरों के मताबिक बाबा को टॉनिक पीने की आदत थी आरोप है कि उसे आम टॉनिक नहीं बलकि सेक्स टॉनिक पीने की आदत थी लेकिन अब उसे सेक्स टॉनिक नहीं मिल रहा है इसलिए बाबा बेचैन है News 18 इंडिया को दिये exclusive interview में बाबा की इस बिमारी का राज उस साधवी ने भी फाश किया है जिसने उसकी कर्तूत को करीब से देखा है एक पड़ पिला जाता था अमरत रस बोलते थे उसे अमरत रस जो पी लेता था उसको पीने में बहुत अच्छा और ठंटक मिलती थी क्यूंकि गर्मी वहां पर बहुत ज़्यादा है उस एरिये के अंदर राम रहीम के टॉनिक का असर था कि वो अपनी डेरे में जिससे भी जबरदस्ती करता था वो कुछ कह नहीं पाता था राम रहीम अपने डेरे में बहुत गुपचुप तरीके से साद्वियों को जबरदस्ती का शिकार बनाता था आरोप है कि जो भक्त उसकी करतूत के बारे में जान भी जाते थे वो भी बाहर आकर उसके बारे में कुछ बता नहीं पाते थे ये राज खोला है डेरे के पूर्व भक्त गुर्दा सिंग तूर ने खबरों के मताबिक तूर ने ये भी दावा किया है कि बाबा को सेक्स टॉनिक की आदत थी राम रहीम उस्ट्रेलिया से सेक्स टॉनिक मंगाता था बाबा को एनरजी ड्रिंक की लग थी बलातकारी राम रहीम को सेक्स टॉनिक की आदत थी ये रास खोला है बाबा के डेरे के पूर्फ सदस से गुर्दास ने तो इस टॉनिक को पीने के बाद बाबा क्या करता था इस रास का फाश किया उस साद्वी ने जिसने बाबा राम रहीम को बहुत करीब से देखा उसने ये रास खोला है कि बाबा किस तरह से डेरे की साद्वियों का बलातकार करने का आदी हो गया था बाबा की कर्टूतों के राजदारों के मताबिक देरे की कई साद्वी बाबा की सेक्स वाली बीमारी का शिकार बनी इसके लिए बाबा ने अपने डेरे में खास गुफा बना रखी थी ये भी अब राज नहीं बाबा की सेक्स वाली बीमारी के इस दवा खाने में बाबा की आयाशी का हर तरह का इंतजाम था जेल की चार दिवारी के भीतर ना उसे सेक्स टॉनिक मिल रहा और ना ही उसकी भूख मिट रही है अब उसे ठीक उसी तरह से बेचैनी महसूस होने लगी है जैसे किसी नशेडी को शराब या नशा छोड़ने पर होती है खबरों के मताबग इसका पता तब चला जब जेल में उसकी बेचैनी की जाच हुई एक अंग्रेजी पत्रका के मताबग जेल में बाबा राम रहीम ने बेचैनी की शिकायत शनिवार को डॉक्टरों ने जेल में ही बाबा राम रहीम की जाच की जाच पर पाया गया कि ये बेचैनी वैसी ही है जैसे नशा छोड़ने पर होती है और ये नशा बलातकार का है आरोप है कि बाबा ने अपने डेरे में रहने वाली बहुत सी साद्वियों का बलातकार किया हाला कि जाधतर मामलों में उसकी जबरदस्ती का शिकार बनी महिलाएं चुप रही लेकिन अब खुद उसकी बेचैनी ने उसके गुना का रास खुल दिया उसकी जाज करने वाले डॉक्टर ने उसकी बीमारी को तफसील से बताया है अंग्रेजी पत्रका में छपे डॉक्टर के बयान के मताबित अग्रेजी बेचैनी की वज़ा है अगर इसमें देरी की गई तो इससे बड़ी समस्या पैदा हो जाएगी बाबा की कर्तूत को करीब से देखने वाली साद्वी के बयान से भी साफ है कि बाबा राम रहीम बीमार है बहुत ज्यादा बीमार है रात होते ही उसे सेक्स का बुखार चड़ जाता था इस साद्वी के बयान से भी साफ है रात को जब भी राम रहीम को सेक्स का बुखार चड़ता था डेरी की किसी न किसी साद्वी की शाम अता जाता था देरे में बाबा राम रहीम अपनी मर्दी चलाता था लेकिन जेल में उसकी एक नहीं चल रही उसे अपनी मुबोली बेटी हनीप्रीत को भी साथ रखने की इजासत नहीं मिली और जेल में बाबा को सेक्स का वो टॉनिक भी नहीं मिल रहा है जिसका वो आदी था आरोपों के मुताबिक विदेशों से एनरजी और सेक्स टॉनिक मंगाने वाला बाबा राम रहीम बड़ी ही चलाके से डेरे की साधवियों और लड़कियों को अपना शिकार बनाता था इसके लिए उसने अपने आश्रम में कई तरह के इंतिजाम कर रखे थे लड़कियों को शिकार बनाने के लिए बाबा ने जो भी इंतिजाम किये थे उनका रास तब खुल गया जब बाबा के डेरे की तलाशी ली गई अपने डेरे में साधवियों का बलातकार करने वाला बाबा राम रहीम जेल में बेचैन है जेल में ना उसे एनरजी देने वाला सिक्स टॉनिक मिल रहा है और ना ही उसकी भूख मिट पा रही है जब कि आरोप है कि डेरे में वो बेलगाम था एक छुपी गुपा से वो साधवियों तक पहुँच जाता था पूर्व सेवदारों का आरोप है कि डेरे पर वो लड़कियों से मुझरा करवाता था अजीबो गरीब सनक पूरी करने के लिए वो डेरे पर नकली बिग बॉस का खेल खेलता था आरोप है कि ये नाटक उसने अपनी मूबोली बेटी हनी प्रीट के साथ वक्त गुजारने के लिए किया गुर्मीत रामरीन कुद उसको होस्ट करता था और इस तरीके से सारा करकर के लोगों को कुछ नहीं बताया और बीस दिन तक अंदर ही रहे और बीस दिन के बाद ये बाहर निकले लेकिन जेल ने बाबा से उसका चॉनिक छीन लिया उसका रासफाश करने वाली साधवी का आरोप है कि सेक्स का ये चॉनिक वो साधवियों को डरा धंका कर हासल करता था बाबा के डेरे में हजारों भगते रहते थे इसलिए वो हर गलत काम गुप चुप तरीके से करता था ये रास तब सामने आ गया जब 901 में फैले सिर्सा के डेरा सच्चा सौधा की पिछले हफ्ते चानबीन हुई जाच टीम को राम रहीम के डेरे में शूपी हुई गुपा मिली ये गुपा साधवी निवास तक जाती थी फर्याणा सरकार ने भी इसकी पुष्टी की तेरा वास में एक रास्ता मिला है एक विंडो नुमा रास्ता है जो वो रास्ता आज साधवी निवास की तरफ जाता है ये गुपा एक इमारत की तीसरी मंजिल पर थी दोखा देने के लिए इसका दरवाजा एक खिड़की की तरहा बना गया था लेकिन ये रास्ता सीधे साधवियों के ठिकाने तक पहुँचता था इसलिए बड़ा सवाल है क्या साधवियों के कमरों तक जाता था राम रहीम अत्त क्लियर है कि गुर्मी ते रामरीम छुपके दुनिया से बच कर औरतों को लड़कियों को साद्मियों को स्टूडेंट को उस रास्ते अपने पास बुलाया गा यूज एडिन इंडिया बाबा की एक गुफाद पहले भी दिखा चुका है यह सीधे रामरहीम के बेडरूम तक जाती थी लेकिन यहां से निकलने के कई रास्ते थे आरोब है कि यहीं से वो लड़कियों के कॉलिज पर भी नसर रखता था यह सिर्फ बाबा के फिंगर प्रि सा खुल जाता था कि 40-42 का एक बेडरूम था जहां पर गर्मीत राम जी के जो फिंगर प्रिंट थे वहां लगाते थे फिर खुलता था और सारा रमोट से काम था उस उस रूम में जो शिश्य जहां कॉटन के पड़दे लगे थे वह भी रमोट से चलते थे लेकिन हनी प्र से दूर है सेक्स टॉनिक से दूर है और उन साध्वियों तक भी पहुंच नहीं पा रहा है जो उसकी बद्नियती का शिकार होती थी और इस वक्त की बड़ी खबर मोहित मलोत्रा दे रहे हैं 20 साल के लिए जेल में बंद राम रहीम के लिए मुसीबत और बढ़ रही है राम रहीम का ड्राइवर से खटा सिंग गवाही के लिए तयार हो गया है खटा सिंग का कहना है कि पहले उन्हें धराया धंकाया गया था जिसकी वज़ा से 2012 में वो गवाही से पलट गए थे हाला कि खट्टा सिंग की गवाही होगी या नहीं इसका फैसला कोट 22 सितंबर को करेगी दो हत्याओं के मामलों में एहम गवाख खट्टा सिंग ने आज पंचकुला की स्पेशल CBI कोट में क्याचिका लगाई और कहा है आपने तो पहले पंचकुला में यहां सारे पंजाब हर्याना में सभी जगा देखी लिया उन्हें गुंडों ने क्या क्या किया है वो ही मेरे साथ करते थे इसलिए मैं पीछे अटा था और कोई मेरे को कार्ण नहीं था अब अपने रावरी में अंदर चला गया है और मेरे को यह मालम हो गया भी आप सचाई सामने लियानी चाहिए और इसको करड़ी से करड़ी सजा और दलानी चाहिए और सरदार जी यह मेरे साथ खड़े हैं इनकी वज़ा से मैं और भी मजबूत हो गया हूँ कियोंकि मेरे को और भी हूंसला हो गया आप उस वक्त किया करते दो दोनों हत्याओं के बारे में आपके पास क्या जानकारियां जो आप कोड़ में आप देंगे तो काफि मदद मिल सकती है इसकी करता था और प्रबंध की कमेटी को कि अबीन पारी आपको क्या लगता है क्या वह सकती है उसके कहां का टिकाने ओसकते हैं वह सबस्तों में हो सकती है अपने 36 में निके और गुजरात में आश्रम है जूपी वे हमाचल में आश्रम है कहीं भी हो सकती है रही जाहीं तो बहुत जादे पेट किलेंगे और आएगा अचा अब और जो लोग हैं आप जैसे जो उसवक्त डरे हुए थे गुरमी तराम रहीं से दमकिया मिल रही थी, जान का खत्रा था, अब उनको आप क्या कहना चाहेंगे, जैसे आप सामने आए हैं, कोट के सामने, याची का लगाई ये, वो लोग भी आएं सामने, मैं उनको गड़ी के लिए आके साधार जी को मलाऊँगा, और उनका पूरी मदद करूँगा, जैतनी मेरे के हो सकी, और कुईसी को डर देने की जरूरत नहीं, आप सामने आएं सब. और इस वक्त की बड़ी खबर वोहित मलहुत्रा, साल 2002 में हुई पत्रुकार राम चंदर छत्रुपती और 2010 में हुई जेरा सच्चा सौदा के पूर में, इस मामले में राम रहीम मुख्यारोपी हैं और इस केस से जुड़ी चार्शीट News 18 इंडिया के पास है, वो चार्शीट जिसमें राम रहीम के गुनाहों का काला चिथा मौजूद है, इस चार्शीट में बलातकार हत्या से लेकर लोगों को धमकाने जैसे अपराद की पूर इस में पूरी तरह से हमने सिक्योर कर रखा है, बाकी पंच कुला में जो सामने जिन्दगी है वो आराम से, पांच कंपनीज तो हमारे कास पेरा मिल्टरी फोर्सेज की हैं, इसके अलावा हमारे डिस्टिक की फोर्स लगी है, के लगे में आउटरोन पे चेकिंग हुआ हु यौन्शोशन मामले में, उसके बाद अभी ये 16 सप्टेंबर जो तारीख है आज की, ये लगी हुई थी हमारे फादर के केस में और रंजीत हत्याकान मामले में, तो आज उमीद है कि इन मामलों में मतलब फाइनल आर्गुमेंट पे हैं ये दोनों केसे, उमीद है कि अगर फाइनल आर्गुमेंट स्टार्ट होता है, तो विदिन डेज जो है, ये मामला निपट जाएगा और फैसला जल्दी ही आने की उमीद है। पीड़तों के लिए भी एक आशा की ऐसी खिड़की खोली है इस फैसले ने के उमीद करते हैं कि इन पीड़तों के जो जखम है उन पे भी जल्द नयाई पालिका जो है मरम लगाने का काम करेगी।